सो हेलो एवरीवन, भाइयों और बहनों, क्या आज के Taxation के पेपर में बहुत बड़ा मिस्टेक था? दो, एक बार 40%, एक बार 50% दिया हुआ है। क्या ये मिस्टेक है? और अगर ये मिस्टेक है तो क्या बच्चों को 15 Marks फ्री में मिलेगा? ये सवाल आप लोगों में बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर बताइए ना प्लीज, आज के क्वेश्चन पेपर में मिस्टेक था क्या? दो बार, एक बार 40% दिया, एक बार 50% दिया। भाइयों और बहनों, चलिए मैं आपको क्लैरिफाई कर देता हूं कि ये मिस्टेक है या नहीं है। भाइयों और बहनों, इसमें लिखा हुआ है डियरनेस अलाउंस 40% ऑफ बेसिक पे, मतलब बेसिक पे जितना भी आपका आएगा उसका 40% डियरनेस अलाउंस लेंगे। तो फिर ये 50% क्या है? ये 50% of which forms the part of benefit, इसका मतलब रिटायरमेंट बेनिफिट। इसका मतलब होता है कि ये जो 50% है इसका यूज ये है कि जब आप बाकी कैलकुलेशंस करेंगे, जैसे हम लोग एचआरए का कैलकुलेशंस करते हैं, तो उस पर्पस के लिए जब डीए लेंगे तो 50% मतलब जितना अमाउंट आएगा ना उसका 50% लीजिएगा। तो भाइयों और बहनों, ये 100% सही है, इसमें कोई भी मिस्टेक नहीं है। आप लोग प्लीज इसको मिस्टेक का नाम मत दीजिए, ये 100% सही है। मे बी आपको ये ट्रीटमेंट नहीं पता होगा तो ये आपका मिस्टेक है, बट ऐसे क्लासेस में करवाए गए थे। तो भाइयों और बहनों, जल्दी से वीडियो को शेयर कर दीजिए और बच्चों का क्लैरिफिकेशन करवा दीजिए। जल्दी बताइए आपने बिल्कुल ऐसा ही ट्रीटमेंट किया है कि नहीं किया है। और कल 12:30 बजे कॉस्टिंग का महाभारत के लिए रेडी हो जाना। दो चैप्टर का वीडियो अपलोड कर दिया हूं भाई पिछला वीडियो में, जल्दी से आके देख लो, जल्दी जल्दी कंप्लीट करो। बाकी चार चैप्टर कल आओगे, कल दोपहर 12:30 बजे लाइव अपने भाई के साथ। इस सेशन का लास्ट लाइव है भाई, ठीक है। और जल्दी से ज्वाइन करो ना, मेरा नंबर है nine eight seven double four double one double five two. दो हज़ार ऑनर्स के लिए, पंद्रह सौ रुपया जनरल के लिए। जल्दी से ज्वाइन करो भाई।